नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अंकित और मेरे चैनल A2 Techie में आपका बहुत-बहुत स्वागत है जिसमें आप देखते हैं प्रोड़क्ट की अन्वाक्सिंग, प्रोड़क्ट का रिव्यू और प्रोड़क्ट के बारे में इंफॉमेशन तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं जो डेल कंपनी का है यह बॉक्स देख रहे हैं आप यह डेल की ब्रेंडिंग हो रही है और यह USB डीवी ड्राइटर या DVD ड्राइटर कुछ भी बोल सकते हैं आप इसे देखिए दोस्तों इसमें आप DVD राइट कर सकते हैं DVD प्ले कर सकते हैं CD राइट कर सकते हैं CD को प्ले कर सकते हैं और जो DVD के इन पिल्वे बर्जन होते हैं डीवीडी प्लस आर डीवीडी माइनस आर तो आप इसमें राम से राइट कर सकते हैं और प्ले कर सकते हैं और दोस्तों इसमें आप 8.5 जीवी तक की ड्यूल लियर डीवीडी को राइट भी कर सकते हैं और प्ले भी कर सकते हैं और दोस्तों इसमें री राइटेबल सीडी भी आप RAM से write कर सकते हैं और उसको खाली भी कर सकते हैं यानि कि कोई re-ritable आपके पास disk है वो आप खाली करना जाते हैं तो खाली भी हो जाएगी उसको write करना जाते हैं तो write भी हो जाएगी दोस्तों आपने computers वगएरा में DVD writers देखे होंगे जो internal DVD writer बोले जाते थे वो internal DVD writer होते थे यह आपका external है यह USB की दुरूप रिटर होता है तो आप इसको किसी में भी चला सकते हैं विंडो 7 विंडो 8 विंडो 10 चलिए दोस्तों इसे inbox करते हैं और देखते हैं इसके अंदर DVD writer के लाव और क्या क्या है जैसे दोस्तों यह DVD writers कमी जलते हैं कमी दिमांडन होते हैं यह भी रखने पड़ते हैं कोई बूला बटका रसमर आजा लेने तो यह देखें यह DVD writer है इसको बार में लखेंगे यह इसकी user manuals है और इसका जो DVD को write करने के लिए या CD को write करने के लिए जो software होता है वो इसके अंदर है यह देखें मीडिया सूट के नाम से है मीडिया सूट 10 for DVD तो चलिए इसको side रखते हैं पहले इसको easily रख लें यह quick start guide है इसकी इसमें दिखा रखा है कि कैसे कैसे use कर सकते हैं इसे और यह भी इसकी शायद यह डेल की दरफ से है कुछ खास सीज़ नहीं है अब main product पर आते हैं यह इसका main product है इसको unpack करते हैं यह देखिए यह मैंने unpack कर दिया है यह इसमें slot दे रखा है यह इसका mini usb slot है मैं आपको और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि यह dual layer होता है जिसमें आप 8.5 GB तक की DVD को write कर सकते हैं और rewriteable disk आती एक तो उसको आप blank भी कर सकते हैं और write भी कर सकते हैं तो इसकी cable देखते हैं इसमें company ने cable शायद नहीं दिये company ने cable नहीं दी company कहती है cable अलग से purchase कीजिए तो दोस्तों यह external DVD writer आपको कैसा लगा हमें आप comment में जुरूर पताईएगा ऐसी अच्छी वीडियोद आपके लिए लाते रहेंगे आपका ग्यान बढ़ाते रहेंगे मिलते हैं आपसे ऐसी किसी इच्छी वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद